नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। दोस्तों ये वीडियो बीए के उन स्टूडेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है जिनका एग्जाम आने वाले दिनों यानी 2022 में होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं बीए के हिंदी से जुड़े मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर के बारे में, जो कि बहुत ही टॉप लेवल के हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखेंगे, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन नई शिक्षा नीति पर आधारित हैं और सेमेस्टर प्रणाली पर भी आधारित है। ठीक है, तो क्वेश्चन और आंसर आप सभी को मैं बताऊंगा, जो कि सब्जेक्टिव बेस्ड के एग्जाम होने वाला है इस बार। आप सभी को मालूम है एग्जाम का पैटर्न, तो उसके बिहाफ पे सारे क्वेश्चन आंसर मैं आपको बताऊंगा। बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ेंगे और एक एक क्वेश्चन टॉप लेवल के हैं तो ध्यान से समझेंगे, तो गारंटी के साथ कहेंगे हम आपको काफ़ी एग्जाम में मदद मिलेगी इस वीडियो से। ठीक है, पहला क्वेश्चन आज की वीडियो को मैंने रखा है, हालांकि मैंने जो टॉप लेवल के क्वेश्चन वो फिल्टर करके वो, वो कट करके मैं आप तक प्रोवाइड कर रहा हूँ। ठीक है, तो ध्यान से समझेंगे। पहला क्वेश्चन है, भारतेंदु जी के काव्यगत भाषा शैली का विवेचना कीजिए। ठीक है, भारतेंदु जी की जो काव्यगत की भाषा शैली है उसके बारे में डिटेल में लिखिए या विवेचना कीजिए। तो आंसर में आप लोगों को लिखना है कि भारतेंदु के काव्य, ठीक है, भारतेंदु के काव्य का स्वरूप प्रौढ़ और परिष्कृत है। यद्यपि कवि ने खड़ी बोली, ध्यान दीजिएगा, यद्यपि कवि ने खड़ी बोली में भी रचनाएं की हैं, परंतु उनकी काव्य भाषा विशेष रूप से ब्रज ही, ठीक है, ब्रज भाषा ही रही है। रत्नाकर की भांति उन्होंने ब्रज भाषा का अध्ययन नहीं किया था, बल्कि अपनी प्रतिभा के बल से ही उसका परिमार्जित और परिष्कृत रूप से प्रस्तुत किया है। उनकी भाषा, उनकी ब्रज भाषा शुद्ध ब्रज भाषा है तथा उसे साहित्यिक ब्रज भाषा नहीं कहा जा सकता है। स्मरण रहे उत्तम भाषा के समस्त गुण उनकी, ध्यान दीजिएगा, उत्तम भाषा के समस्त गुण उनकी भाषा में दृष्टिगोचर होते हैं और भावानुकूल शब्द चयन उनकी भाषा की खास विशेषता है। ध्यान दीजिएगा, भावना अनुकूल शब्द चयन उनकी भाषा की खास विशेषता है। दरुहु, ध्यान दीजिएगा, दरुहु शब्द का प्रयोग प्रायः नहीं किया गया है और सर्वत्र की सरल समु, ठीक है, सुमधुर शब्दावली दिखाई पड़ती है। केशों के सदृश चमत्कार प्रदर्शन के हेतु संस्कृत शब्दों का अध्ययन, ठीक है, संस्कृत शब्दों का उन्होंने अधिक प्रयोग नहीं किया और सूर ना और ना सूर की भांति भाषा को साहित्यिक एक रूपता देने का प्रयत्न किया। घनानंद की तरह उसे परिष्कृत करने का भी प्रयत्न नहीं किया, बल्कि दरुह और अप्रचलित शब्दों से रहित सलु, ध्यान दीजिएगा, सुललित, सरल और स्वाभाविक ब्रज भाषा का ही प्रयोग किया है। वस्तुतः ब्रज भाषा के पूर्व सौंदर्य, ध्यान दीजिएगा, प्रस्तुत ब्रज भाषा के पूर्व सौंदर्य को सुरक्षित रख उसे आधुनिक जीवन का अनुगामी बनाना उनका एक महत्वपूर्ण कार्य था तथा उन्होंने भाषा की निजता को भी सुरक्षित रखा। उनकी भाषा में लोकोक्तियों, मुहावरों और कहावतों का अत्यधिक, ठीक है, अधिकाधिक प्रयोग है। हाय सखी, इन कत, ठीक है, काथन, ध्यान दीजिएगा, हाय सखी इन काथन हाथन सो अपने पग आप कुठार मैं दीनो, और एक जो होए तो ज्ञान सिखावे, कूप में ही यहाँ भांग परी है। के संदर्भ मुहावरों और कहावतों का उनकी भाषा में स्वाभाविक प्रयोग हुआ। वस्तु वर्णन से अलंकारों की सुषमा देखने, ध्यान दीजिएगा, वस्तु वर्णन में अलंकारों की सुषमा, ध्यान दीजिएगा, अलंकारों की सुषमा आ, देखने को, देखने के योग्य है तथा तरन्य तनुजा तट तमाल तरुवर बहुछाए जैसी अनुप्रास युक्त पंक्तियों की अधिवक्ता से ही साथ साथ ही उपमा रूपमा, ठीक है, उपमा रूपक उत्प्रेक्षा और यमक आदि का प्रयोग हुआ है। ठीक है, तो ये है भारतेंदु जी की काव्यगत भाषा शैली की मुख्य विवेचना, जो कि आई होप आप लोगों को समझ में आई होगी। अगर नहीं आई, मैं आपको बता दूं, एक दो बार से पढ़ने से नहीं आएगी, मैं फिर से बोल रहा हूँ। ये क्वेश्चन तीन से चार बार आप लोग पढ़ेंगे, समझेंगे तो ऑटोमेटिक आपके दिमाग में सही हो जाएगा। ये क्वेश्चन बहुत ही टॉप लेवल का है। हालांकि मेरा जो आप लोगों से क्वेश्चन, जो आप लोग क्वेश्चन करते हैं सर क्वेश्चन बता दीजिए, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी छात्र हैं जो कहते हैं सर आंसर भी बता दीजिए, लेकिन मेरा जो मेन मोटिव होता है मैं सोचता क्वेश्चन बता दूं, आप लोग आंसर ढूंढ के सर्च करके आप लोग पढ़ लीजिएगा, लेकिन आंसर भी बता देता हूं जिससे आप लोगों को कुछ आइडिया और समझ में भी आ जाए और आप लोगों के कमेंट के हिसाब से। ठीक है, तो ये क्वेश्चन का आंसर आप लोग अपनी भाषा या इंटरनेट पे या फिर अपने बुक में या फिर जो मैंने इसका आंसर बताया दो से तीन बार जरूर पढ़ लीजिएगा, आपको पूरी तरह समझ में आएगा, ये मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ। ठीक है, इसी में बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो टॉप लेवल का है, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रसाद जी के काव्य के भाव पक्ष की विशेषता पर प्रकाश डालिए। तो प्रसाद जी यानी कि जयशंकर प्रसाद जी की जो काव्य के भाव पक्ष की विशेषता है, भाव की, ठीक है, उस पर आप लोगों को थोड़ा संक्षिप्त में लिखना है। चलिए देखते हैं क्या है आंसर में। पॉइंट वाइज करके आप लोगों को विशेषता लिख देना है। पहला है कि काव्य विषय में, ध्यान दीजिएगा, काव्य विषय में नवीनता का सृजन कर प्रसाद जी ने साहित्यिक और रूढ़िगत सीमाओं से मुक्त किया। उनके जागरण, ध्यान दीजिएगा, उनके जागरण के साहित्य को छायावाद, रहस्यवाद और प्रगतिवाद आदि नामों से पुकारा गया। ठीक है, तो ये रहे उनकी प्रथम विशेषता। दूसरी है प्रसाद जी के समय में कवियों के दो वर्ग थे। ध्यान दीजिएगा, प्रसाद जी के समय में कवियों के दो वर्ग थे। ठीक है, प्रसाद जी के कितने वर्ग वो, वो थे कवि, प्रसाद जी के समय में कवियों कितने वर्ग थे? दो थे। तो दो में क्या थे? पहला जो था वो है, ध्यान दीजिएगा, पहला है कि एक वर्ग श्रृंगार, ध्यान दीजिएगा, एक वर्ग श्रृंगार नाम पर नारी का अत्यंत स्थूल और वासनापूर्ण वर्णन कर रहा था। दूसरा इसका विरोध, ध्यान दीजिएगा, पहला जो था वो श्रृंगार के नाम पर नारी का अत्यंत स्थूल और वासनापूर्ण वर्णन कर रहा था, दूसरा उसका विरोध कर रहा था। ठीक है, तो ये रहे इसके दूसरा विशेषता। ठीक है, प्रसाद जी के काव्य भाव पक्ष के। तीसरा है विशेषता इसकी, लिखा है कि आपने, ठीक है, आपने प्रकृति को अपना उपादान, ठीक है, उपादान बनाकर मानव और प्रकृति के बीच सामंजस्य, ठीक है, सामंजस्य स्थापित किया। दो तीसरा ये। चौथा, प्रसाद जी के काव्य में द्विवेदी युग के स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह है। तो ये रहा इसका चौथा विशेषता। और अगला है प्रसाद जी, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, प्रसाद जी प्रकृति के सौंदर्य से अधिक प्रभावित थे। प्रकृति के प्रति नवीन दृष्टिकोण उन्हीं को, ठीक है, प्रकृति के प्रति नवीन दृष्टिकोण उन्हीं की देन है। तो ये हैं प्रसाद जी के भाव पक्ष की प्रमुख पांच विशेषताएं, जो कि आप लोगों को दो से तीन बार इनको भी पढ़ लेना है, जिससे आप लोगों को आसानी से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो ये टॉप लेवल का क्वेश्चन है, इसको अपने अनुसार या आपके बुक में इसका आंसर हो तो पढ़ लीजिएगा। टॉप लेवल का क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने के पूरे चांसेज हैं। प्रसाद जी का है क्वेश्चन, जयशंकर प्रसाद जी का, तो ध्यान में रखिएगा, ठीक है। दो से तीन बार आंसर पढ़ लीजिएगा, तब समझ में आएगा। ये सारे क्वेश्चन हो सकता है मैं आप लोगों को Telegram पे डाल दूं, लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल का, ठीक है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है? लिखा है कि सिद्ध कीजिए कि निराला जी, यानी कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के बारे में बात हो जाइए। लिखा है कि सिद्ध कीजिए कि निराला जी प्रगतिवाद के अग्रदूत रहे हैं, स्पष्ट कीजिए। तो इसके स्पष्ट करने के इसमें चार, आप लोगों को चार से पाँच इसमें आप लोगों को चार से पाँच उसमें डिवाइड किया गया है पार्ट में, तो आप लोग को समझना है। पहला है पॉइंट इसका कि निराला जी प्रगतिवाद के अग्रदूत रहे हैं। ध्यान दीजिएगा, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी प्रगतिवाद के अग्रदूत रहे हैं। दूसरा पॉइंट है, यानी दूसरा नंबर है, वो है निराला जी ने सदैव अपने काव्य के माध्यम से अन्य शोषण और रूढ़ियों का विरोध किया है। ध्यान रखिएगा, दो नंबर। और नेक्स्ट है निराला जी का काव्य प्रगतिशील काव्य है। निराला जी का काव्य प्रगतिशील काव्य है। और नेक्स्ट है आपका काव्य परतंत्र और शोषण के विरुद्ध ललकार है। नेक्स्ट इसका है आपका काव्य परतंत्र और शोषण के विरुद्ध ललकार है। पांचवा है कि प्रगतिवाद काव्य धारा में निराला जी का शीर्ष स्थान है। तो ये इसके निराला जी के जो प्रगतिवाद के अग्रदूत रहे हैं, इसके स्पष्ट करने के जो चार पॉइंट पाँच पॉइंट दिए गए हैं, पांच डिवाइड किए गए हैं पांच भागों में, तो आप लोगों को ये पांचों पॉइंट याद रखने हैं। आपके एग्जाम में आने के इस क्वेश्चन के ज़्यादा चांसेज हैं, तो पढ़ लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिद्ध कीजिए कि निराला जी ओज, ठीक है, औज पौरुष, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, औज पौरुष एवं विद्रोह के कवि हैं। चलिए सिद्ध करते हैं, क्या लिखा है इसमें आंसर में पढ़ते हैं। लिखा है निराला का शरीर, ठीक है, पौरुष का प्रतीक था। उनका ऊंचा पूरा विशाल पुष्ट शरीर, अस्तेज आंखें तेजस्वी, लालाट आकर्षक केश राशि, घन गंभीर वाणी और ओजस्विनी मुद्रा एक बार भी दर्शन कर लेने वाले व्यक्ति के चित्त पर सदा के लिए प्रभाव डालने वाली थी, ठीक है। उनका शारीरिक गठन यूनानी देव प्रतिमाओं के स्मरण करने वाला था, ठीक है, स्मरण कराने वाला था। जैसा उनका व्यक्तित्व था वैसा उनका ओजस्वी स्वभाव था और वैसा ही ठीक है, पौरुषपूर्ण उनका काव्य भी। जिन्होंने निराला जी को कविता पाठ करते हुए देखा और सुना है, वे उनकी ओजस्विनी वाणी और ठीक है, सिंहवत भंगिमा, ठीक है, भंगिमा को भी कभी भूल नहीं सकते। उस समय बैठे हुए वे समाधिस्थ शंकर और खड़े हुए प्रलयंकर रुद्र से लगते थे। और इन्होंने एक पंक्ति लिखी है जिसमें लिखा है कि एक बार, ठीक है, एक बार बस और नाच तू श्यामा, समान सभी तैयार, कितने ही असुर चाहिए, कितने तुझको हार, कर मेखला मुंडल मालाओं से बन मन अभिरामा, एक बार बस और नाच तू श्यामा। तो ये इन्होंने एक पंक्ति लिखी है जो कि आप लोगों को याद रखना है। पंक्ति से बहुत प्रभाव पड़ता है, पंक्ति या इनका दोहा या सोरठा जो भी कवि के होते हैं उसको भी आप लोग आंसर में लिख देते हैं, तो इससे जो एग्जामिनर होता है उसको लगता है कि हाँ इस जो स्टूडेंट है इसको जानकारी है थोड़ी बहुत, ठीक है। तो आप लोग पंक्ति या फिर उनकी जो दोहा सोरठा है तो वो भी लिख दिया करिए अगर आपको लगता है कि आपको याद है तो, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन इसमें क्या है, लिखा है कि प्रकृति चित्रण की दृष्टि से महादेवी जी का काव्य। तो ये क्वेश्चन है महादेवी जी से रिलेटेड, तो ध्यान दीजिएगा। इसमें क्या लिखा है आंसर में हम पढ़ते हैं, आप लोगों को सुनाते हैं। तो इनके प्रकृति जो चित्रण है उनकी दृष्टि से महादेवी जी का काव्य है, इसको पॉइंट वाइज में डिवाइड किया जो कि आप लोगों को पढ़ने में और समझने में भी आसानी होगी, जो कि हम आप लोगों को बता दें। पहला इसमें है कि महादेवी जी ने, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, पहला है महादेवी जी, महादेवी जी जो हैं, ठीक है, महादेवी जी, ठीक है, आ, में काव्य के प्रति बचपन से अनुराग रहा है। ठीक, ध्यान दीजिएगा, महादेवी जी में काव्य के प्रति बचपन से ही अनुराग रहा है। दूसरा है पेड़ पौधों एवं पक्षियों से अनुराग आ, उनके जीवन का अभिन्न अंग भी, ठीक है, अभिन्न अंग ही बन गया। और तीसरा है आपके काव्य में प्रकृति के विभिन्न रूप मिलते हैं। नेक्स्ट है प्रकृति के दृश्यों को अपनी भावनाओं के रंग से रंगकर उनकी स्वाभाविकता एवं सहजता को ठीक है, अक्षुण्ण बनाए रखने की कला में महादेवी जी प्रवीण थी। नेक्स्ट है महादेवी जी ने प्रकृति का मानवीय रूप में, ठीक है, प्रकृति का मानवीय रूप में आकर्षक वर्णन किया है। उनका प्रकृति चित्रण संबंधी कोई भी गीत ऐसा नहीं मिलेगा जहां उसके किसी न किसी पक्ष या अंग पर कोई मानवीय रूप आरोपित ना किया गया हो। नेक्स्ट है कि प्रकृति के बाह्य सौंदर्य की अपेक्षा उसके आंतरिक सौंदर्य को ही अधिक अंकित किया है। प्रकृति के सारे चित्र गत्यात्मक हैं, ठीक है। और लिखा है कि महादेवी जी का प्रकृति चित्रण सत्यम शिवम सुंदरम के समन्वित लक्ष्य के पूर्ति का नूतन आदर्श प्रस्तुत करता है, ठीक है। तो यह रहा महादेवी जी वर्मा जी के काव्य के प्रकृति के ठीक है, प्रकृति चित्रण की दृष्टि से उनके काव्य के कुछ मेन मेन पॉइंट जो कि आप लोगों को याद रखना है, आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ध्यान से एक एक क्वेश्चन को आप, मैं बोलता ही रहता हूँ कि ध्यान से समझेंगे तो आपको काफ़ी मदद मिलेगी। ये इस क्वेश्चन के आंसर के जो क्वेश्चन मैंने बताया इसके आने के ज़्यादा चांस है एग्जाम में, तो आप लोग इस क्वेश्चन को रट लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, आप अपनी भाषा में बुक में सर्च कर लीजिएगा, इंटरनेट पर सर्च कर लीजिएगा। जो मैंने क्वेश्चन बताए हैं ये बहुत ही टॉप लेवल के, इनके चांसेस ज़्यादा हैं एग्जाम में आने के। तो I hope आपको समझ में आ गया। कुछ ही क्वेश्चन मैंने बताए लेकिन टॉप लेवल के हैं, ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं खींचनी है मुझे। कुछ कुछ क्वेश्चन धीरे धीरे क्वेश्चन आप लोगों को बताने हैं और जिससे आप लोग आसानी से पढ़ भी सकें और समाज आसानी से समझ में आ जाए। और भी वीडियो हम बनाएंगे और भी क्वेश्चन आपको देंगे, बस आप लोग जो क्वेश्चन मैंने बताया इसको पढ़ लीजिएगा रिलैक्स होकर। ज़्यादा मैं बोरिंग नहीं चाहता हूँ कि आप लोग को इकट्ठे बहुत सारे क्वेश्चन बता दूँ, आप लोग को कन्फ्यूजन हो, तो थोड़े थोड़े करके आप लोग एग्जाम की तैयारी करिए। हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्लास के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।